Hello friend, welcome back to my YouTube channel Biometrica Science Classes. आज मैं आपके साथ Chargaff's Rules पे डिस्कस करूंगा। Chargaff's Rules जिसे 1950 में Austrian Chemist Erwin Chargaff ने double-stranded DNA के लिए दिया था। इस Chargaff's Rules का 1953 में Watson and Crick के द्वारा दिए गए डीएनए के double helix structure में महत्वपूर्ण रोल रहा। समरी ऑफ Chargaff's Rules पढ़ने से पहले आइए नाइट्रोजनस बेसिस के बारे में जानते हैं। डीएनए क्या होता है? पॉलीन्यूक्लियोटाइड होता है, जिसमें nucleotides sugar, phosphate plus nitrogenous base से मिलकर बना होता है, जिससे नाइट्रोजनस बेसिस से मिलकर बना होता है। ये नाइट्रोजनस बेसिस क्या है? नाइट्रोजन कंटेनिंग ऑर्गेनिक कंपाउंड्स है। ये दो प्रकार का होता है, प्यूरिन्स तथा pyrimidines. Purines double ringed compound होता है जो फर्दर दो प्रकार का होता है, Adenine तथा guanine. And pyrimidines single ring compound होता है जो तीन प्रकार का होता है, Thymine, Cytosine तथा यूरेसिल। यूरेसिल आरएनए में पाया जाता है और यहां हम डीएनए की बात कर रहे हैं, इसलिए डीएनए में यही चार प्रकार का नाइट्रोजनस बेस पाया जाता है। double-stranded DNA में क्या होता है कि Adenine हमेशा Thymine से जुड़ता है डबल हाइड्रोजन बॉन्ड से, तथा Guanine हमेशा Cytosine से जुड़ता है ट्रिपल हाइड्रोजन बॉन्ड से। अब आइए समरी ऑफ Chargaff Rules देखते हैं। Erwin Chargaff ने पाया कि double-stranded DNA में अमाउंट ऑफ Adenine हमेशा इक्वल होता है Thymine के, तथा अमाउंट ऑफ Guanine हमेशा इक्वल होता है Cytosine के। होगा ही, Adenine Thymine से जुड़ेगा तो जितना Adenine होगा उतना Thymine होगा, जितना Guanine होगा उतना Cytosine होगा, क्योंकि Guanine Cytosine से जुड़ता है। या हम इसे इस प्रकार भी कह सकते हैं कि Adenine तथा Thymine का मोलर रेशियो वन होगा, उसी तरह से Guanine तथा Cytosine का मोलर रेशियो भी वन होगा। अब आइए अगले पॉइंट को पढ़ने से पहले एक क्वेश्चन देखते हैं जो CBSE all India pre medical test 2002 में पूछा था, जिससे न्यूमेरिकल वैल्यू मिलेगा यहाँ पे और उससे अगले पॉइंट्स को समझने में आसानी होगी।
In a DNA the percentage of thymine is 20, 20% thymine है। What is the percentage of guanine? Guanine का परसेंटेज उसमें क्या होगा? तो अब हम जानते हैं कि डीएनए में ये चार प्रकार का नाइट्रोजनस बेसिस पाया जाता है। तो उसमें Thymine कितना बताया, 20% है, तो लिख देते हैं यहाँ पे Thymine 20% है। परसेंट की बात कर रहे हैं इसलिए 100 में 20 Thymine है। तो Adenine कितना होगा, क्योंकि Adenine बराबर Thymine होता है तो Adenine भी 20% होगा। तो 20 प्लस 20 कितना हो गया, 40, 40 हो गया। इसको 100 में से घटा देंगे तो 60 हो जाएगा। अब ये 60% में आधा Guanine होगा तथा आधा Cytosine होगा, इसलिए क्या करेंगे, 2 से डिवाइड कर देंगे तो आ जाएगा 30। इसलिए Guanine कितना हो जाएगा, 30% तथा Cytosine भी 30% हो जाएगा, इसलिए आंसर होगा इसका 30%। अब नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, the purines and pyrimidines are always in equal amounts. तो क्लियर है यहां से भी कि प्यूरिन्स तथा पायरिमिडीन्स हमेशा इक्वल अमाउंट में होगा। कैसे होगा, 20 प्लस 30 50 तथा पायरिमिडीन्स 20 प्लस 30 50, इसलिए इक्वल अमाउंट्स में होगा। इसीलिए मैंने ये क्वेश्चन पहले कर दिया। या हम इस तरह से कह सकते हैं Adenine प्लस Guanine बराबर होगा Thymine प्लस Cytosine के, हो गया, Adenine प्लस Guanine बराबर होगा Thymine प्लस Cytosine के। या इसे हम इस तरह से भी लिख सकते हैं कि purine upon pyrimidine is equal to, purine कौन कौन सा हुआ, adenine plus guanine upon thymine plus cytosine, दोनों का वैल्यू अगर पुट कीजिएगा तो 50 50 कितना हो जाएगा, 1। तो ये ratio adenine plus guanine upon thymine plus cytosine का रेशियो सभी ऑर्गेनिज्म में 1 होता है। Next point, the base ratio A plus T upon G plus C may vary from one species to another but is constant for given species. तो ये बेस रेशियो जो है A plus T upon G plus C, ये गिवन स्पीसीज में कांस्टेंट होगा, लेकिन अलग-अलग स्पीसीज में ये वैरी कर सकता है। तथा G plus C का परसेंट जरूरी नहीं है कि A plus T के परसेंट के बराबर हो। इस प्रकार आज आपने Chargaff's Rules पढ़ा। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो please like, subscribe and share. And if you have any question and query please comment. Thank you very much.